Hello aspirants, welcome to Unlock GS Academy. आज की हमारी चर्चा का विषय है our foreign relations in Jaishankar era. Doctor S Jaishankar जो कि हमारे मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स हैं, काफ़ी एक्टिव हैं और इन्हीं के टाइम में अभी ये हाल ही में usa की विजिट को संपन्न करके आए हैं और ये विजिट काफ़ी कारणों से चर्चा में रही, चाहे चीन या पाक के छद्म अभ्यासों को दुनिया के सामने खुलकर आलोचना करना हो या usa को पाकिस्तान के साथ जो एफ सिक्सटीन डील हुई है उसको लेकर अपना विरोध दर्ज कराना हो, या UNGA में भारत के प्रतिनिधि के तौर पर उनका भाषण, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में यूक्रेन के मुद्दे पर भारत के स्टैंड को दोहराना हो, UNSC में भारत की जो स्थायी सदस्यता को लेकर भारत का अभियान है उसको जोर शोर से उठाना हो। ये विजिट काफ़ी कारणों से चर्चा में रही। इस विजिट की महत्ता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि 11 दिन की इस विजिट में डॉक्टर एस jaishankar ने लगभग 40 द्विपक्षीय बैठक की, 6 ग्रुप मीटिंग्स की, जिसमें Quad, BRICS, L sixty nine group, celac meeting, G seventy seven, CARICOM, India CARICOM meeting. उसके अलावा 4 त्रिपक्षीय बैठक हुई जिसमें इंडिया फ्रांस ऑस्ट्रेलिया के साथ, इंडिया फ्रांस यूएई के साथ, इंडिया ब्राजील साउथ अफ्रीका के साथ और इंडिया ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया की ट्राई ट्राइलेटरल मीटिंग हुई। इसी के साथ दो संबोधन jaishankar साहब ने किए, एक यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, एक यूएन जनरल असेंबली में। डॉक्टर एस jaishankar ने लगभग 100 देशों के राजनीतिकों के साथ चर्चा की और डॉक्टर एस jaishankar इस 77 सेशन को संबोधित करने के लिए यूएन की विजिट पे गए थे। यूएन जनरल असेंबली का जो 77 सेशन है, जिसकी थीम है a watershed movement transforming solutions to interlocking challenges. और इस की गाइडिंग लाइट के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पाँच फाइव एस को एक गाइडिंग लाइट बनाया था इस 77 सेशन के लिए कि हमारी इंडिया की अप्रोच क्या होगी, जिसमें कहा गया था कि सम्मान, संवाद, सहयोग, शांति और समृद्धि, रेस्पेक्ट, डायलॉग, कोऑपरेशन, पीस और प्रॉस्पेरिटी। ये हमारे फाइव एस गाइडिंग लाइट थे इस अप्रोच में 77 सेशन में, जिसके लिए एस jaishankar यूएस की विजिट पे गए थे। और इस विजिट में मेनली भारत के जो विदेश मंत्रालय है उसकी प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी सामने निकल के सामने आती है कि कितने एफर्ट, डेडिकेशन और पैशन के साथ विदेश मंत्रालय भारत की आवाज़ को, भारत के स्टैंड को दुनिया तक पहुंचा रहा है, भारत के इंटरेस्ट को लेके कितना मुखर है। इसी पर हम चर्चा करेंगे। पहले दिन डॉक्टर एस jaishankar ने मीटिंग की celac के साथ, जिसमें दोनों पक्षों ने एग्री किया कि वो ट्रेड और कॉमर्स को लेके, एग्रीकल्चर को लेके, फूड और एनर्जी सिक्योरिटी को लेके, हेल्थ को लेके, वैक्सीन के प्रोडक्शन को लेके और ट्रेडिशनल मेडिसिन और लॉजिस्टिक्स को लेके।
कोऑपरेट करेंगे और इन सेक्टर्स में आगे वर्क करेंगे। दोनों साइड्स ने यूएन और अदर मल्टीलेटरल जो बॉडीज हैं उनके में साथ मिलकर काम करने पर सहमति जताई। साथ ही यूएन के रिफॉर्म और क्लाइमेट चेंज को लेकर सहमति जताई कि इन पर हम साथ काम कर सकते हैं। अगर हम celac की चर्चा करें तो celac की फुल फॉर्म है community of Latin America and Caribbean states. ये लैटिन अमेरिका और कैरिबियन स्टेट्स का एक समूह है जिसकी स्थापना हुई थी तेईस फरवरी 2010 को। पहले इसमें तैंतीस मेंबर थे, थर्टी थ्री, लेकिन ब्राजील द्वारा 2020 में इसको छोड़ दिए जाने के बाद इसमें केवल बत्तीस मेंबर्स हैं अभी। और ये एक पॉलिटिकल डायलॉग फ्रॉम फोरम है जो कि मेनली काम करता है लैटिन अमेरिका के जो इंटीग्रेशन है उसको डीपन करने के लिए। और ये सक्सेसर ग्रुप है एक तरीके से जो लैटिन अमेरिका का रियो ग्रुप था या लैटिन अमेरिकन कैरिबियन समिट था, इंटीग्रेशन एंड डेवलपमेंट ग्रुप था, उसका सक्सेसर ग्रुप माना जाता है। celac इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अगर इकोनॉमी की बात करें तो दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी के रूप में सामने आता है ग्रुप, जिसकी इकोनॉमी है सेवन ट्रिलियन डॉलर्स की, और ये लार्जेस्ट फूड प्रोड्यूसर है इन द वर्ल्ड और third largest producer of electricity है। तो ये भारत के लिए भी उतना ही अहम है कि celac के साथ हम मीटिंग करें और आगे हमारे संबंधों को बढ़ाएं। और celac के द्वारा भी इंडिया को चूज किया गया अपने फर्स्ट डायलॉग पार्टनर के रूप में। पहला डायलॉग पार्टनर इंडिया को चूज किया गया। उसका कारण है कि इंडिया का साइज, इंडिया का मार्केट, पॉलिटिकल पोजीशंस और इंडिया की जो अफिनिटी है डेवलपिंग कंट्रीज के तहत उनके प्रति, विकासशील देशों के प्रति इंडिया का जो रवैया है, जो सॉफ्ट एक अप्रोच है, उसको लेके भी celac ने इंडिया को चूज किया। पहला जो फर्स्ट इंडिया celac समिट हुआ था, फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग हुई थी, ये सात अगस्त 2012 को न्यू दिल्ली में हुई थी। उसके बाद 2014 में, 2015 में, 16 में, 17 में ये मीटिंग होती रही। 17 के बाद से एक वॉइड सा आ गया था, एक शून्य सा निकल के आ गया था, क्योंकि 2017 से 2022 तक इसमें बीच में दो साल कोविड के कारण भी ये पाँच साल से इंडिया celac की मीटिंग नहीं हुई थी। तो इसको रिवाइटलाइज करने के लिए इंडिया celac की मीटिंग पहले ही दिन की गई एस jaishankar द्वारा। और ये एक चाइना celac जो फोरम है उसको काउंटर करने के लिए भी इंडिया के हितों के लिए बहुत जरूरी मीडियम था। उसी दिन डॉक्टर एस jaishankar ने तीन देशों के राजनयिकों के साथ चर्चा की, जिसमें त्रिनिदाद एंड टोबैगो के राजनयिक के साथ चर्चा की, जिसमें दोनों देशों के साठ ईयर्स के जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हुए उसके सेलिब्रेशन के लिए उनको बधाई दी। साथ ही अल्बानिया के फॉरेन मिनिस्टर के साथ बात की, जिसमें उनके साथ यूएन सिक्योरिटी काउंसिल और बायलैटरल रिलेशनशिप पर चर्चा की, यूक्रेन और एनर्जी सिक्योरिटी को लेकर चर्चा की। साथ ही माल्टा, जो कि भूमध्य सागर में एक आइलैंड कंट्री है, उनके फॉरेन मिनिस्टर के साथ चर्चा की, जिसमें UNSC में उनका जो इलेक्शन हुआ है अभी as a non permanent member के रूप में, उसके लिए उन्हें बधाई दी और यूएन और कॉमनवेल्थ में कोऑपरेशन के लिए उन्हें सहयोग की विश्वास दिलाया। अगर हम देखें तो अभी पांच देशों को यूएन की बॉडी में नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में चूज किया गया है, जिसमें इक्वाडोर है, जापान है, माल्टा है, जिसके साथ डॉक्टर एस jaishankar ने पहले ही दिन चर्चा की, जो कि हमें बहुत जरूरी है नॉन परमानेंट मेंबर्स के साथ भारत के हितों, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड। इनको लिया गया है दो अफ्रीकन और एशियन एशिया पैसिफिक कंट्रीज के रूप में, जिसमें जापान और इक्वाडोर, मोजाम्बिक सॉरी, और एक लिया है लैटिन अमेरिकन कंट्री के रूप में इक्वाडोर को, और दो लिए हैं वेस्टर्न यूरोप अदर स्टेट्स के रूप में माल्टा और स्विट्जरलैंड को। सिक्योरिटी काउंसिल में पंद्रह मेंबर्स होते हैं, जिसमें पाँच परमानेंट मेंबर होते हैं, जिनको फाइव पी बोलते हैं, चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूएस। और दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं, जिनमें से पाँच परमानेंट मेंबर जो कि 2023 तक नॉन परमानेंट मेंबर रहेंगे, अल्बानिया, ब्राजील। अल्बानिया के साथ भी पहले ही दिन चर्चा की डॉक्टर एस jaishankar ने, ब्राजील, गैबोन, घाना और यूएई। साथ ही आयरलैंड, केन्या, मैक्सिको, नॉर्वे और इंडिया। इंडिया भी अभी एक नॉन परमानेंट मेंबर है, लेकिन इंडिया की मेंबरशिप 2022 में समाप्त हो जाएगी और 1 जनवरी 2023 से ये पाँच नए member non permanent member join करेंगे यूएन सिक्योरिटी काउंसिल्स को। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जनरल असेंबली के जो एक सौ तिरानवे यूएन मेंबर हैं, ये इलेक्ट करते हैं दस नॉन परमानेंट मेंबर को, जो कि दो साल के टर्म के लिए सर्व करते हैं। इंडिया 2021 और 22 में मेंबर था और 22 में मेंबरशिप खत्म हो जाएगी। और इसमें प्लेस लेने के लिए लगभग टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए होती है किसी भी देश को, 128 वोट्स मिनिमम चाहिए होते हैं, तब नॉन परमानेंट मेंबर्स का स्थान मिलता है। अगर हम लोकेशन देखें तो त्रिनिदाद टोबैगो ये लैटिन अमेरिका, साउथ अमेरिका के नॉर्थ में, अटलांटिक ओशियन में, कैरेबियन सी में त्रिनिदाद टोबैगो आइलैंड है। और अल्बानिया के लोकेशन देखें तो अल्बानिया की राजधानी है तिराना। अल्बानिया एड्रियाटिक सी में, यूरोप में एड्रियाटिक सी में, ग्रीस के ऊपर, ग्रीस के नॉर्थ में कंट्री है। और साथ ही माल्टा, माइलैंड, माल्टा आइलैंड कंट्री है जो कि मेडिटेरेनियन सी में, इटली के साउथ में अवस्थित है। नेक्स्ट डे 20 सितंबर 2022 को सेकंड डे डॉक्टर एस jaishankar ने 10 देशों के राजनयिकों के साथ चर्चा की। साथ ही यूएन के जो प्रेसिडेंट हैं यूएन जनरल असेंबली के, उनके साथ चर्चा की। यूएन के जो प्रेसिडेंट है जनरल असेंबली के अभी कसावा कोरोसी, उनके साथ डॉक्टर एस jaishankar ने चर्चा की। इंडिया के फुल सपोर्ट का अश्योरेंस दिया उन्हें। उन इंडिया के द्वारा जो एसडीजी एजेंडा पे ग्लोबल प्रोग्रेस की जा रही है, इंडिया के जो एक्सपीरियंस है उनको शेयर किया। इंडिया का जो कमिटमेंट है मल्टीलेटरलिज्म के लिए, बहुपक्षीय के लिए, बहुपक्षवाद के लिए, उसके लिए उनकी कमिटमेंट को दिलाया, याद दिलाया। साथ ही इंडोनेशिया के साथ डॉक्टर एस jaishankar ने जब चर्चा की तो इंडोनेशिया को कमिट किया कि इंडोनेशिया की जी ट्वेंटी जो प्रेसिडेंसी है, क्योंकि इंडिया के, इंडोनेशिया के पास 2022 में जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है और ये सक्सेसफुल हो, इसके लिए उनको बधाई दी। और साथ ही म्यांमार को लेकर चर्चा की, जहां पर अभी हाल ही में जो घटनाक्रम हो रहे हैं म्यांमार में। यूएई के साथ उन्होंने अपनी पार्टनरशिप की प्रोग्रेस की चर्चा की, ग्लोबल सिचुएशन के बारे में थोड़ी चर्चा की। इथोपिया के साथ जो चर्चा हुई उसमें मेन फोकस रहा एजुकेशन और ट्रेड पर, एजुकेशन और ट्रेड के बारे में चर्चा हुई। निकारागुआ के साथ ग्लोबल सिचुएशन, बायलैटरल इश्यूज पर और मल्टीलेटरल जो इम्प्लीकेशंस हैं उनको लेकर चर्चा की। साथ ही कोमारोस के साथ जो चर्चा हुई उसमें इंडिया का जो कोविड नाइन्टीन और डेंगू को लेकर आउटरीच प्रोग्राम था उसके बारे में चर्चा की। साथ ही मैरीटाइम सिक्योरिटी पर चर्चा की।
क्योंकि कोमारोस इंडियन ओशियन में मेडागास्कर के नॉर्थ में अवस्थित देश है और डेवलपमेंट पार्टनरशिप को लेकर चर्चा की। घाना के साथ जो चर्चा हुई वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में उनके कोऑपरेशन को लेकर, ताकि वो भारत को कोऑपरेट करें, और काउंटर टेररिज्म को लेकर चर्चा हुई। साथ ही क्यूबा के साथ जो चर्चा हुई वो हुई दोनों के, दोनों देशों द्वारा जी सेवेंटी में सेवन में साथ में काम करने, राइस सप्लाईज को लेके, चावल की जो सप्लाई हुई उसको लेके चर्चा की। साथ ही घाना क्यूबा के द्वारा अप्रिशिएट किया गया भारत के द्वारा जो पंचकर्म सेंटर बनाया गया है हवाना में, उसको अप्रिशिएट किया गया क्यूबा के द्वारा। और इंडिया ने भी हाल ही में क्यूबा को 100 मिलियन यूरो लाइन का क्रेडिट दिया था राइस खरीदने के लिए। और क्यूबा का जो, जो है, जो जी सेवेंटी सेवन की चेयरमैनशिप मिलने वाली क्यूबा को अगले साल, तो इसको लेके क्यूबा के साथ चर्चा हुई, जिसमें global south to south, south south cooperation को लेके चर्चा हुई और यूएन प्रोसेस में रिफॉर्म के लिए चर्चा हुई। इजिप्ट के साथ जो चर्चा हुई उसमें इंपॉर्टेंट चर्चा हुई डिफेंस को लेके, ट्रेड को लेके और साथ ही इन्वेस्टमेंट्स को लेके, और मेन चर्चा हुई ग्रीन हाइड्रोजन, अमोनिया और एजुकेशन को लेके, क्योंकि ऑफिशियल सोर्सेज कहते हैं कि जो इजिप्शियन लीडरशिप के साथ जो मीटिंग थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। उसका कारण था कि इजिप्ट और इंडिया लगभग सेम पेज पे हैं जब बात आती है डेवलपमेंट कंसर्न्स की, ग्लोबल साउथ साउथ कोऑपरेशन की या फिर यूएन रिफॉर्म्स की। और साथ ही इजिप्ट अभी चेयर करेगा कॉप ट्वेंटी सेवन को, जो United Nation climate challenge, climate challenge conference होने वाली है नवंबर 2022 में, उसको चेयर करेगा इजिप्ट। और इजिप्ट रिन्यूअल्स में स्पेशली ग्रीन हाइड्रोजन और अमोनिया में अपनी एक विशेषता रखता है। इसको लेके ग्रीन हाइड्रोजन अमोनिया को लेके चर्चा हुई, क्योंकि ये भारत के हित के लिए जरूरी साबित हो सकता है जब भारत रिन्यूएबल एनर्जी को लेके काफ़ी ज़्यादा रचनात्मक कार्य कर रहा है, इसको लेके चर्चा हुई। साथ ही में पहली ट्राइलेटरल मीटिंग की चर्चा हुई सेकेंड डे, जिसमें इंडिया, यूएई और फ्रांस की पहली त्रिपक्षीय बैठक हुई, जिसमें दोनों देश, तीनों देशों ने UNSC में रिफॉर्म की बात की, आइडिया शेयर किए। ये चर्चा मेनली शुरू हुई थी जुलाई 2022 में, जब ट्राइलेटरल मीटिंग हुई थी focal points of India, France और यूएई की, और जिसमें तीनों साइड्स ने एक्सचेंज किए थे पर्सपेक्टिव इंडो पैसिफिक रीजन के लिए कि इंडो पैसिफिक रीजन में हम क्या काम कर सकते हैं, क्या सहयोग कर सकते हैं, क्या कोऑपरेशन कर सकते हैं। और पोटेंशियल जो एरियाज निकाले ट्राइलेटरल कोऑपरेशन के वो थे मैरीटाइम सिक्योरिटी, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ, ब्लू इकोनॉमी, जिसमें फ्रांस को और यूएई को काफ़ी अनुभव है। साथ ही रीजनल कनेक्टिविटी की चर्चा की, मल्टीलेटरल फोरम में कोऑपरेशन की बात की, फूड सिक्योरिटी, एनर्जी सिक्योरिटी पे चर्चा की, इनोवेशन स्टार्टअप्स के लेके कोऑपरेशन के लिए पोटेंशियल एरियाज के रूप में निर्धारित किया, सप्लाई चेन रेजिलियंस पे चर्चा हुई और culture to and people to people cooperation पे ये कोऑपरेशन की बात की गई।
अगर हम लोकेशन देखें तो सेकंड डे घाना से चर्चा हुई, इजिप्ट से चर्चा हुई, इथियोपिया के राजनयिकों के साथ चर्चा हुई, साथ ही कोमारोस से चर्चा हुई इंडो पैसिफिक को लेके और इंडियन ओशियन को लेके, इंडोनेशिया और फ्रांस के साथ, इंडोनेशिया और फ्रांस के साथ ट्राइलेटरल मीटिंग हुई, साथ ही निकारागुआ और क्यूबा से बायलेटरल मीटिंग हुई, साथ ही इजिप्ट के साथ मीटिंग हुई जहां पे कॉप ट्वेंटी सेवन, कॉप ट्वेंटी सेवन होने वाला है 2022 में नवंबर में, साथ ही सर्बिया के साथ चर्चा हुई और यूएई के साथ चर्चा हुई। इस तरह से हम देखें तो डे वन और डे टू में डॉक्टर एस Jaishankar ने त्रिनिदाद टोबैगो, क्यूबा, निकारागुआ, साथ ही अफ्रीका में घाना, कोमारोस, इथियोपिया, इजिप्ट और यूरोप में फ्रांस, अल्बानिया, सर्बिया, माल्टा और साथ ही एशिया में यूएई और इंडोनेशिया के राजनयिकों के साथ चर्चा की। नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे डे थ्री और डे फोर, डे फाइव में आगे किस तरह से डॉक्टर एस Jaishankar की विजिट कितनी भारत के हितों के लिए मददगार रही और किस तरह से ये एक के बाद एक, एक के बाद एक कंटिन्यूस बायलेटरल टॉक्स करके, ट्राइलेटरल टॉक्स करके एक तरीके से फॉरेन रिलेशंस को और फॉरेन अफेयर्स को इतना ज़्यादा उत्सुक बना दिया है लोगों के लिए डॉक्टर एस Jaishankar ने, उस पर हम चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay tuned, Unlock GS Academy को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।